नुश्य रोस्तों, डेट हैं आज की 8 नुवंबर 2021 और स्वागत है आपका एटोर्यल डिस्केशन में आज देखो हिंदू में जो आर्टिकल्स है ना थोड़े गिजे पिटे टाइप के हैं, मतलब जैसे मन्रेगा की पेमेंट डिले हो रही है, ओकस, फ्यूल प्राइसिस का घरना, तो मतलब इन आर्टिकल्स में ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा यूनीक चीजें मिलेंगी ऐसे पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, जो कहीना कहीं आ लेडी या तो आपको पता है, या फिर ना भी पता हो तो भी आप लिख सकते हो, आंसर्स में, तो इन तीनों को तो हम डिसकास करेंगे ही, छोड़ेंगे नहीं, लेकिन दो इशूज अलग से डिसकास करेंगे, एक तो मैन और वाइलाइफ के बीच कंफ्लिक्ट से समंदित, और एक हाइप के एजूगेट किये, तो ये तो देखो एजूगेशन है ही नहीं, अगर कोई पर्सन एजूगेट है लेकिन उसके अंडर प्भाइशन नहीं है, उसका जो हाइट है, वो धड़कता नहीं है, मानवता के लिए फिर क्या वो person educated हैं ये Aristotle का मानना था जो कि सही भी हैं ऐसे में आप इसको इस्तमाल कर सकते हो एथिक्स में भी इस्तमाल कर सकते हूँ चलिए discussion स्टार्ट करते हैं फिर्ष्ट इंपोर्टन आर्टिकल्चर से समधित हैं आप GS paper 3 के agriculture से इस आर्टिकल्चर को रिलेट कर सकते हूँ सबसे पहले देखो हम agriculture से समधित basics की बात करते हैं agriculture सेक्टर में 6 कैटेग्रीज के पोधे आते हैं सबसे पहले pomology यानि fruits उसके बाद olericulture यानि vegetables सबजिया तीसे नंबर पे fool यानि floriculture उसके बाद plantation crops जैसे की coffee spices यानि मसाले और सबसे लाश्ट में aromatics and herbal medicines aromatics crops देखो वो crops होती हैं जिनका इस्तमाल क्या जाता है special flavor के लिए या फिल smell के लिए जैसे देखो असव गंदा का पोधा हैं अगर हम बात करें present status क्या है इंडिया का horticulture sector में अच्छा है अभी देखो fruits and vegetables के मामले में इंडिया second largest producer है यानि world में दूसे नंबर पे सबसे ज होती हैं और मसालों की बात करें तो इंडिया second largest producer है मसालों का पूरे world में और second largest exporter भी हैं South India में खांस करके केरला में करनाटक में बहुत मसाले produce होते हैं हमारे देश में और देखो हमारे देश का सिरफ 14% जो agriculture land है na horticulture के लिए इस्तमाल होता है जो कि होगा almost 25 million hectare के आसपास हैं लेकिन बावजूद इसके horticulture sector हमारे देश की agriculture GDP में नहीं agriculture GVMA यानि gross value added में 33% contribute करता हैं 25 million hectare पर horticulture के crops उगाई जाती हैं जिसका total weight होता है 300 million ton productivity कितनी है average तोर पर horticulture की productivity है 12.5 ton per hectare जबकि जो यह food grains है जैसे paddy और wheat उगाया जाता है इन में देखो average productivity है 2.25 ton per hectare तो आप compare कर सकते हो horticulture sector में productivity काफी ज़्यादा होती है importance काफी है horticulture sector की क्योंकि देखो जैसे अब फूल है सबजिया है फल है इनकी demand consumers की तरफ से ज़्यादा होती है क्यों consumers को पता होता है इनके nutritional benefits के बारे में सब को पता है vegetables में fruits में nutrition होते हैं इसलिए इनकी demand relatively ज़्यादा होती है और जैसा हमने discuss किया per hectare productivity भी ज़्यादा है horticulture crops की next point देखो अभी hidden hunger इंडिया में काफी ज़्यादा है हम बार बार discuss करते हैं कि छोटे बच्चों में nutrition की कमी ज़्यादा देखी जाती है इंडिया में तो fruits and vegetables अगर हमारे देश में sufficient मात्रा में हो तो उनके दाम भी ज़्यादा नहीं होंगे और हमारे देश में जो hidden hunger की सम मश्या है उसको adders करने के दिशा में भी हम आगे बढ़ेंगे और देखो fruits, vegetables, food, plantation crops ये सब चीजें ज़्यादा उगाई जाती है न तो इनका value addition भी ज़्यादा अच्छे से हो सकता है provided infrastructure हो ये point हम बात में discuss करेंगे कि horticulture के जो कुछ crops है उनके लिए cold storage की विवस्ता होना खराब हो जाते हैं तो मतलब point ये है horticulture crops की साइथा से cottage industries लगाने का scope ज़्यादा है यानि जो आम है, save है इनकी primary processing करके कुछ ऐसा product बनाया जा सकता है जो market में ज़्यादा दाम पर भिके जैसे save का अचार हो गया example है आम का अचार हो गया मतलब की cottage industry देखो वो industry होती है जो घ घर में ही लगाई जाती है family members उसमें लगे हुए है या फिर दूसरे करमचारी भी उसमें लगे हुए है लेकिन घर से वो industry चल रही है तो इसे कहा जाता है cottage industry next point ये है चुकि देखो horticulture sector में काफी जो crops होती है वो labor intensive होती है labor intensive होगी तो मतलब employment की opportunities ज्यादा generate होंगी तो ये स सबसे बड़ा challenge तो ये है जैसे देखो paddy है wheat है इनका harvesting cycle छोटा होता है बट आप सेब उगाओगे अमरूद उगाओगे इनकी फसल पकने में ही लंबा समय लग जाता है तो किसानों को ज़्यादा इंतजार करना पड़ता है फसल की harvesting के लिए दूसरा point ये है हमरदेश में ज जातर जो horticulture cultivation होता है वो rain fed cultivation है यानि पूरी तरह से बारिश पर निर्भर है irrigation की विवस्ताएं कम है उन एरियास में जहां पे horticulture practices होती है यानि horticulture खेती की जाती है next है poor tree canopy management जैसे देखो आप आम के पीड उगा रहे हो तो काफी बार किसान जो ना इतनी जारा trend नहीं होते वो या तो दूर दूर आम के पेड उगा देंगे या फिर बिल्कुल नजदीक नजदीक उगा देंगे कि वो उगएंगे ही नहीं जैसे बिल्कुल दो इतना नजदीक नजदीक पेड उगा दियें तो छोटे से area में दो पेड resources को share करेंगे दोनों ही जो पेड हैं अपने potential services extension services मतलब जिससे किसान सीख scheme best agriculture practices को adopt कर सकें तो सरकार ना जैसे wheat है पैडी है दाले हैं उनके बारे में तो extension services ज्यादा देती हैं कि आप ऐसे दाल उगालो ऐसे wheat उगालो इतना fertilizer इस्तमाल करो बट horticulture पर सरकार इतना ध्यान नहीं देती extension services की अगर हम बात करें वैसे सरकार क schemes हैं जो हम बाद में discuss करेंगे लेकिन point यहाँ पर extension services का है यानि किसानों को जागरूप करने समंदित चीजों का है next initial cost ज्यादा आती है horticulture sector में technologies को adopt करने की और इसी से समंदित point ये भी है initial input cost भी ज्यादा है अब देखो आपने चुकि harvesting cycle बड़ा होता है आपने इतने उगा दिये पहडों में या फिर आम उगा दिये आप इंतिजार कर रहे हो एक साल तक मान लीजिए कुछ पोदे को कुछ disease हो गया या फिर कुछ ऐसा हो गया आपकी एक साल की पूरी मेहत पानी में लग जाएगी शुरू में आपको काफी खर्चा करना पड़ता है पेड उ productivity को increase करके कैसे hybrid technology का इस्तमाल करके hybrid technology जैसे आप काफी बार newspapers में पढ़ते हो टमाटर, चिली, खर्बूजा और खीरा इन सब को combine करके एक hybrid पोधा उगाया गया है तो ऐसे ऐसी चीज़ें आप पढ़ते हो ऐसे hybrid technology को develop किया जा सकता है होटिकलचर सेक्टर में production को increase करने के system इसके मतलब देखो ये है पोधों को करीब करीब तो उगाओ, नजदीक नजदीक तो उगाओ, लेकिन proper techniques and procedures का इस्तमाल करके इसके बाद area expansion पर focus किया जाए, जैसे देखो urban areas में आज के समय में छटों पर खेती होने लगी है, तो नई नई, जैसे इसराइल में होती है खास करके urban cropping, तो ऐसी नई नई जो techniques है न, उनका इस्तमाल करके area को expand किया जाए, इसके बाद resource use efficiency, इसका मतलब ये है, resources को अच्छे से utilize किया जाए, horticulture, cultivation में, जैसे देखो micro irrigation का इस्तमाल करके, मतलब ज़्यादा पानी waste ना हो, micro irrigation का इस्तमाल किया जाए, fertigation, fertigation में क्या होता है जैसे drip irrigation से, जो सिचाई होती है न, उसी में fertilizers को मिला दिया जाता है, इसे कहा जाता है, fertigation, तो resources अच्छे से utilize हो जाते है, fertilizer बिल्कुल जड़ों में चला जाता है, mechanization का इस्तमाल कीजिए, labor cost को कम करने के लिए, हला कि देखो, अगर ये करेंगे, फिर तो वो वाला point nullify हो ज next है, market access को improve करना, मतलब कि, किसान जो होटिकल्चर cultivation करते हैं, उनको उनकी फचलों का उची दाम दिलवाना और नजदीक ही मंडिया हो ताकि उनको अपनी फचल बेचने के लिए जादूर ना जाना पड़ें, जो value processing industries हैं, उन पर focus करना, तो ये सारी चीजें की जा सकती हैं, ये सारी steps उठाये जा सकते हैं, horticulture production को boost करने के लिए, general से points हैं, मतलब ऐसा नहीं की, बहुत unique से ये points हैं, वैसे सरकार का एक mission भी है, national horticulture mission, ये सरकार ने launch किया था, 2005-2006 में, 10th 5-year plan के दुरान, ये जो mission है न, ये horticulture sector की holistic growth ensure करने के लिए सरकार ने launch किया था, इस mission में, अलग-अलग areas में, अलग-अलग strategy अपनाई गई हैं, और इस mission की साहिता से, 9 crore metric ton of fruits, on 63 lakhs hectare land पर उगाया गया है, during 2015-16, थोड़ा पुराना data है, 2015-16 का, चुकि देखो, horticulture farms, छोटे होते हैं, लेकिन, investment पर return जादा आता है, तो छोटे और जो मंजले किसान हैं, वो अपनी incomes को increase कर सकते हैं, आम तोर पर उनका land छोटा होता है न, जैसे एक एकड़ है, एक एकड़ पर अगर wheat उगाएंगे, तो ज्यादा फाइदा नहीं होगा, लेकिन, horticulture crops को अगर उगाएंगे, तो ज्यादा investment, थोड़ी investment पर ज्यादा returns आने की संभावना हैं, multiple crops एक साल में harvesting cycle है, ज्यादा हो, लेकिन कुछ का कम भी तो होगा न, और वो छेतर, जहाँ पर बारिस कम होती है, जहाँ पर पैड़ी, wheat, इनको उगाना मुस्किल हैं, वहाँ पर horticulture, जो crops हैं, वो किसानों के लिए वर्दान साबित हो रही हैं, लास्ट में आर्टिकल में कहा जाता है, देखो, national horticulture mission को launch करने के बाद, horticulture sector में significant progress देखने को मिली है, पिछले 10 सालों में, horticulture sector में जो area है, वो 2.7% per year की rate से बढ़ा है, और production जो है, वो 7% per annum के rate से बढ़ी है, गोर्मेंट ने और भी initiatives launch किये हैं, जैसे integrated development of horticulture के अंतरगत, high density plantation, protected cultivation, micro irrigation, quality planting material, इन सब चीजों पर सरकार ने ध्यान दिया है, conclusion में कहा जा सकता है, हमारे देश में अब धेरे-धेरे horticulture, किसान भी जाद ध्यान देने लगे हैं, लेकिन अभी भी state government हो, central government हो, इनको और ज़्यादा परियास करने के आव सकता है, जैसे cold storage का infrastructure provide करना, market की availability अभी भी limited है, तो इन सब चीजों पर भी ध्यान देने के आप सकता है, जैसे price fluctuation एक ऐसा issue है, कभी fruits के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, कभी बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, तो price stability को ensure करना भी ज़रूरी है, तो ये वो चीज़ें है, जिन पर सरकारों को ध्यान देने के आप सकता है, ताकि किसान औ और ज़्यादा अकरसित हो, horticulture cultivation के तरफ, ये हमने पूरा issue discuss किया, चलते हैं आगे, इसके बाद next article, AUKUS से समन्दित है, आप GS paper second के इस topic से article को relate कर सकते हूं, देखो background आपको पता है, AUKUS मतलब 3 countries का एक group, UK, US and Australia, इस group को कुछी दिनों पहले establish किया गया था, और जब group की formation को announce किया गया था, तो ये भी कहा गया था, कि US, Australia को nuclear powered submarine वाली technology देगा, तो इससे France गुसे में आ गया था, क्यूंकि इससे पहले Australia, France से diesel से चलने वाली submarine परचेस करने वाला था, लेकिन US ने जब technology देने का announce किया, Australia को, तब Australia ने France को मना कर दिया, कि हम आप से diesel से चलने वाली submarine नह अपने वाली बात है, France दोनों से नराज हो गया, US से भी और Australia से भी, तो अब हाल ही में, जो conference of parties की meeting हुई थी ना, climate change से समदित, UK के सहर Glasgow में, इस conference के दुरान, US और France के राश्टरपती आपस में मिले, तो US के राश्टरपती Biden ने तो कह दिया कि हमने AUKUS का जो announcement था, वो ठीक से handle नहीं किया, गल्त डंक से handle किया, हम France के साथ हमने जो कुछ किया, उसके लिए हमें regret है, खेद है, तो France की नराजगी जो है, वो थोड़ी दूर हो गई, US से तो, France देखा कि ठीक है, चलो US की गल्ती नहीं है, Australia की बात करें, Australia से France की नराजगी अभी भी दूर नहीं हुई ह लेकिन writer कहते हैं, दूर हो जाएगी, इनको आज नहीं तो कल एक साथ आना ही पड़ेगा, ये western countries हैं, इनके जो concerns हैं, वो एक जैसे ही हैं, इसके बाद देखो, कई सारे aspects discuss किये जाते हैं, आर्टिकल में AUKUS से समन्दित, जैसे देखो, AUKUS का निर्मान जब हुआ न, तो हमन इंडिया के अलावा, ये जो South East Asian countries हैं न, ये भी insecure मैसूस करेंगे, आश्टेलिया के पास ऐसी technology आएगी, इवन New Zealand ने भी कहा दिया कि, हमारे आसपास तो भया, आप ये nuclear वाली समरीन हैं मत लेके आना, New Zealand के water में, तो अब न, आश्टेलिया ने इन सब के concerns को सांथ करने की को हैं, हमारी इस समरीन से या फिर हमारे इस ग्रूप से आश्टेलिया को कोई खत्रा नहीं हैं, तो आश्टेलिया के जो concerns है न, उनको आश्टेलिया ने address करने की कोशिस की हैं, यही बात आश्टेलिया ने New Zealand को भी बोली है, आश्टेलिया ने कहा है, जो आलरी nuclear free zone की treaties हैं, ज हम पूरी तरह से ensure करेंगे कि यह treaty जो हैं, किसी परकार से इनका violation ना हो, तो मतलब साफ है, आश्टेलिया ने आश्टेलिया ने आश्टेलिया और बाकी जो देश जैसे New Zealand वगरा, इनके concerns को address करने की कोशिस की हैं, जो emerge होके आये थे, US ने जब यह announce किया था कि हम आश्टेल यह तो मतलब सद्यों पुरानी इनके बीच में partnership है, US और UK, इनके बीच में तो special defense partnership है, कितने सालों से, Second World War भी US और UK ने 7 मिलके लड़ा था, और जब देखो US, nuclear weapons का निर्मान कर रहा था न, 1943 में, तो UK भी nuclear weapons का निर्मान करना चाहता था, तो US ने UK को बोला कि आप अलग से क क्या करोगे, आपका जो nuclear program है न, हमारे nuclear program में आप merge कर दो, तो US का nuclear program था Manhattan Project, इसी में UK ने अपना nuclear program merge कर दिया था, और कहा जाता है, बाद में, US ने ही UK को nuclear weapons produce करने की technology धी, इवन UK ने अपना पहला, जो nuclear test conduct किया, वो देखो, आस्टेलिया के, Montybello Islands में conduct किया, 1952 में, आस्ट पर अभी भी British monarch को, यानि Queen को Head of the State माना जाता है, और powers जो हैं, आस्टेलिया में, वो सविधानिक तोर पर exercise की जाती है, Governor General of Australia के द्वरा, जो कि UK की monarch के, यानि Queen के representative है, आस्टेलिया में, तो इनकी relationship नब बहुत पुरानी है, ऐसा कुछ नहीं है कि AUKUS group बन गया, ये देश पह आस्टेलिया कि हम इस group की साइता से अपनी relationship को बहुत आगे लेके जाएंगे, और इसकी पीछे सबसे important reason जो responsible है, वो है चाइना, चाइना देखो पिछले कुछ सालों में बहुत तेजी से grow हुआ है, अभी तक देखो आस्टेलिया ने चाइना को security perspective से ज़्यादा नहीं important है, बट अब strategic और security perspective से आस्टेलिया चाइना को देखने लगा है, आस्टेलिया को लगता है, 1942 के सुरवात में उससे मैं second world war चल रहा था, तो Japanese submarines ने Sydney harbor पर attack carry out किया था, तो उसी परकार से चाइना की जो naval power है, वो काफी तेजी से increase हुई है, आगे जाके चाइना, आस्टेलि अगर हम यूँ कहें, एकदम से जाक गया है, तो गलत नहीं होगा, क्योंकि अभी तक security पे जादा अस्टेलिया ध्यान दे ही नहीं रहा था, लेकिन अब एकदम से चाइना को लेके अस्टेलिया काफी जादा चिंतित हो गया है, इसके बाद article में कहा जाता है, देखो nuclear powered submarine द technology, undersea capability, तो undersea capability यनि submarine देना तो सिरफ एक aspect है, दूसरे aspects में भी आपस में ये देश corporate करेंगे, लास्ट में comparison किया जाता है, quad और AUKUS के बीच में, एको quad और AUKUS अलग-अलग है, लेकिन complimentary हैं, दोनों का जो मकसद है, indirectly वो same ही है, चाइना को contain करना, अगर एक चीज़ ensure की जाए, तो ज़्यादा फाइदा होगा, जो AUKUS ये group है ना, ये pacific centered होना चाहिए, यानि आप ये देखिए, pacific reason पर ज़्यादा ध्यान दे, AUKUS group अगर ऐसा होता है, तो ज़्यादा फाइदा है, क्यों? क्योंकि ASEAN के जो concerns हैं, उनको भी address किया जा सकता है, इनको लगेगा कि नहीं ये हमारे reason में AUKUS group active नहीं है, ये pacific reason में है, इंडिया को भी insecure मैसूस होने के आउ सकता नहीं है, तो अगर AUKUS group pacific ocean centered होता है, तो Indian ocean reason में जो power का balance है, वो upset नहीं होगा, ये इंडिया के लिए, आशान के लिए ठीक है, लास्ट में conclusion में तो ये ही बोला जाता है, चाइना की ज जो naval power है, बहुत ज़्यादा बड़ी है, चाइए वो nuclear powered submarine हो, diesel electric submarines हो, मतलब हर छेतर में चाइना की naval power है, वो increase होई है, कोईड जो group है, अकेला sufficient नहीं है, चाइना को counter करने में, अभी तक कोईड जो है, वो एक military alliance भी नहीं बना है, तो इसलिए AUKUS का बनना जो है, कोईड के ल fuel prices से समन्दित है, आप GS paper 3 के इस topic से article को relate कर सकते हूँ, क्या contest है, central government ने देखो दिवाली के मोके पर petrol और diesel पर excise duty कम कर दी, petrol पर 5 रुपे पर लिटर के हिसाब से excise duty को कम किया गया, और diesel पर 10 रुपे पर लिटर के हिसाब से excise duty को कम किया गया, और इसके बाद central government ने women states और utilities को भी आवान किया, कि आप भी कम कर दीजिये, वेट, petrol और diesel के दामों पर, तो 20 से ज़्यादा states और union territories ने अब petrol और diesel पर वेट को कम कर दिया है, तो दोनों ने कम कर दिया, states ने, 20 states और utilities ने वेट को कम कर दिया, central government ने excise duty को कम कर दिया, तो इसका result ये निकला है, petrol और diesel के ज कम हो गए है, आल्मोस्ट, petrol के दाम 5% कम हुए है, और diesel के 11%, कई-कई राज्यों में तो ये आंकड़ा ज्यादा है, फाइदा क्या होगा, फाइदा देखो ये होगा, चुकि हमले देश में, पूरा जो transportation है, पूरा तो नहीं मतलब जातर जो transportation है, petrol और diesel के दामों पर ही depend करता है, तो अगर petrol और diesel के दाम बढ़ते हैं, तो inflation भी बढ़ती है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर समान ले जाने की जो cost है, वो increase होती है, तो अब petrol और diesel के दाम कम हो जाएंगे, तो inflation कम होगी, जनता कुछ saving भी करस केगी, जो जनता saving करेगी, वो पैसा जनता दूसरी चीजों पर कर्च करेगी, तो market में demand बढ़ेगी, और हम जो हमारी economic situation improve करने की कोशिस कर रही है, वो हम कर्च कहेंगे, सरकार कहती है, central government कहती है, हमने economy को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया है, कुछ experts बोलते हैं, अभी by elections में BGP की हार हुई, उसको ध्यान में रखते हुए य रजनीटी से समदित, और इसके बाद राइटर देखो ये बोलते हैं, आने वाले समय में पेट्रोल और डीजल के दाम, ग्लोबल मार्केट में और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं, तो मजबूरी में फिर हमारे देश में भी जो पेट्रोल और डीजल की कंपनीज हैं पेट लोग टम भी, लोग टम जैसे की देखो हम बार बार डिसकस करते हैं, हमें फ्यूल के दूसरे अल्टरनेटिव पर भी ध्यान देना होगा, जो सरकार दे भी रही हैं, जैसे की नूकलियर अनर्जी हैं, पावर प्लांट्स बन रहे हैं नूकलियर वाले भी, रिन्यूबल अ इनर्जी पर सरकार ध्यान दे रही हैं, इसके अलावा, गैस पाइपलाइन तो फिलाल ठब पड़ी हैं, चाहे वो तापी हो, या फिर इरान, पाकिस्तान, इंडिया पाइपलाइन हो, मतलब जो भी दूसरे सोर्सिज ओफ एनर्जी हैं, उनको सरकार को अब सीरियसली एक्स ऐसी सिच्वेशन के लिए जब पेट्रोलियम की जो सप्लाई है वो बादित होती है, मतलब मुस्किल भरी घड़ियों के लिए पेट्रोलियम को स्टोर करके रखा जाता है, तो इसका इस्तिमाल तब भी किया जा सकता है, जब दाम जो हैं पेट्रोल और डीजल के इंटरने जा सकता है, अभी देखो पेट्रोल और डीजल पर जीएश्टी नहीं लगता, अगर पेट्रोल और डीजल पर जीएश्टी लगना स्टांट हो जाएगा ना, तो शाइंटरल गूर्मेट के एकसाइज ड्यूटी स्टेट का वैट यह सब खतम हो जाएंगे, और लिए जो पेट्रोल और डीजल इस्तमाल होगा ना उसके लिए जो GST लगेगा पेट्रोल और डीजल पर उसे बिजनेस फर्म्स के द्वारा हम इंपूर्ड करडिट के तोर पर क्लेम किया जासकेगा तो यह कुछ पॉइंट्स हमने डिसकस किये चलते हैं आगे इसके बार नेक्स्ट आर्टिकल मंद्रेगा पेमेंट्स से समधित है आप GST पेपर 2 के इस टोबिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो आर्टिकल में देख गर की चाबी खो गई थी तो वह अपने घर की चाबी ढूंड रहे थे कहां पे एक स्ट्रीट लाइट के नीचे ये स्ट्रीट लाइट है मालीजे श्ट्रीट लाइट के नीचे वह अपने घर की चाबी ढूंड रहे थे तो वहां से एक परसन गुजरा उस परसन ने मुला नस्रीदीन से पूछा कि क्या ढूंड रहे हो तो नस्रीदीन ने जवाब दिया कि मैं अपने घर की चाबी ढूंड रहा हूं ताले की चाबी खो गई है तो उस रोड पर गुजरने वाले व्यक्ति ने पूछा क्या आपको पता है मतलब जहां पर ढूंड रहे हो चाबी वही तो नसीर दिन ने जवाब दिया कि light तो actually यहीं है ना घर के आसपास light नहीं है तो मैंने सोचा जहाँ पे light है वहीं पे चा भी ढूंड लेता हूं इस कहानी का क्या लेना देना है मंद्रेगा से अब पता लगेगा आपको थोड़े एक बड़ डिसकस कर लेते हैं इशू क्या ह इशू देखो यह है दिवाली पर ना 8 करोड मंद्रेगा की जो payments है वो pending है इस साल सरकार ने मंद्रेगा के लिए जितना पैसा allocate किया है ना वो पिछले साल के अपिक्सा कर पिछले साल के revised budget allocation के अपिक्सा कर 34% कम है जबकि सरकार कहती है sufficient funds available है अगर देखो sufficient funds available है तो इतना ल पहली stage यह होती है कि मान लिजिए खेत है या फिर मतलब कोई public place है जहाँ पे किसी मंद्रेगा worker ने काम किया तो काम complete होने के बाद state जो है center को FTO send करता है यानि fund transfer order state center को बोलता है कि इस public place में इस मंद्रेगा worker ने काम कर दिया है यह इस मंद्रेगा worker का नाम है यह account details है आप ऐसा इस मंद्रेगा worker के खाते में भेज दीजिए state को ऐसा आठ दिनों के अंदर-अंदर करना होता है यानि state को fund transfer order जो है center को काम complete होने के 8 दिनों के अंदर-अंदर भेजना होता है उसके बाद दूसरी stage में बारी आती है central government की central government की responsibility यह है state ने जो fund transfer order भेजा है न उसके हिसाब से उस मंद्रेगा worker के खाते में पैसे send करना central government को यह काम 7 दिनों के अंदर-अंदर करना होता है यानि 15 दिनों के अंदर-अंदर मंद्रेगा worker के खाते में पैसे चले जाने चाहिए लेकिन जाते नहीं है data ये बोलता है first stage में जो delay है वो पिछले कुछ महिनों में कम हुआ है लेकिन second stage में जो delay है यानि central government की तरफ से delay जो है वो ज़ादा होता है वैसे provision ये भी है मनरेगा act में कि 15 दिनों के बाद अगर delay होता है तो per day के हिसाब से मनरेगा worker को compensation मिलेगा लेकिन सरकार payment architecture का भाना बना लेती है सरकार कहती है कि technical चीजों की वज़े से delay हो रहा है अब बात किजी वही कहानी मुला नसुर दिन वाली actually ना सरकार को चाबी ढूननी चाहिए अपने घर के आसपास लेकिन सरकार चाबी ढून रही है street light के नीचे यहनी सरकार को fund allocation जादा करना चाहिए मनरेगा के लिए जबकि सरकार बहाना बना रही है कि technical regions की वज़े से delay हो रहा है एक और चीज सरकार ने ना March 2 को एक order pass किया कि जो भी payment जाती है ना workers को वो caste के अधार पर segregate होनी चाहिए मतलब कितनी payment SC workers को गई है कितने ST workers को चाहिए है कितनी other caste के workers को गई है हलां कि देखो ये काम काफी cumbersome था लेकिन फिर भी होना start हुआ state level पे जो accountant थे उन्होंने सिकायत भी की कि देखो इससे दो चीज़ें बहुत ज़्यादा complex हो जाती है और delay भी काफी ज़्यादा हो जाता है central government ने कहा कि नहीं ये करना ज़रूरी है हमें पता लेवाना ज़रूरी है कौन से कांस्ट के workers को ज़्यादा फाइदा हो रहा है मंद्रेगा से लेकिन चीज़ें complex हो गई इससे जब तक देखो ये चीज़ चल रही थी डेटा में ये सामने आया SC और ST workers को delay जो था थोड़ा कम था जबकि non SC-ST workers को ज़्यादा delay के साथ पैसा जा रहा था हलाकि अब मना कर दिया है central government में कि ठीक है आप caste segregation मत कीजिए कौन सी काश्ट के workers को पैसा गया है लेकिन फिर भी देखो delay जो है वो अभी कम नहीं हुआ है central government ने बड़े बड़े दावे किये थे कि अब अधार कार्ड की साइथा से मतलब जो payment system है उसके थूँ पैसा जाता है तो delay कम होगा लेकिन पहले जो accounting का system था ना उसमें भी उतना ही time लगता था अभी भी उतना ही time लगता है कि फिर आपने जो अधार based compulsory किया है direct account में पैसा जाता है तो फिर उससे delay क्यों कम नहीं हुआ इससे ये central government को जबाब देना चाहिए कि आपने नई-नी technologies का इस्तेमाल किया अधार card से मन्रेगा card को link कर दिया फिर भी इतना देरी से पैसा जाता है आखिर कार क्यों लास्ट में राइटर बोलते हैं immediately देखो 50,000 क्रोड रुपे और ज़धा allocate करने चाहिए central government को मन्रेगा scheme के लिए और अगर workers का जो payment है delay होता है तो इसके लिए उन्हें compensation भी मिलनी चाहिए ये उरा article हमने डिसकस किया मन्रेगा से समदित चलते हैं आगे इसके बार next जो article है वो देखो लियोपर्ड के extension से समदित है ये सिरफ news है Indian Express की issue हम revise करेंगे अलग से तो news ये है Indian Express में आई थी इंडिया में लियोपर्ड जो है वो आने वाले समय में लूप्थ हो सकता है ये study publish हुई journal global ecology and bio geography में लियोपर्ड के देखो काफी सारा deaths होती है नोर्थ इंडिया में accident से तो आने वाले 50 सालों में extinct हो सकता है ये लूप्थ हो सकता है लियोपर्ड नोर्थ इंडिया में probability of extinction कितनी है 83% और population road guild कितनी है 19.4% 2019 के मानसून सेशन में Union Environment Ministry ने लोकसभा को इंफॉर्म किया कि पिछले 5 सालों में elephants के द्वारा 2398 लोगों को मारा गया है और tigers के द्वारा 100 से ज़्यादा लोगों को मार दिया गया अब देखो इस human और wildlife conflict में ऐसा नहीं कि सिर्फ इंसान को नुक्सान पहुंसता है बहुत सारे निर्दोस जानवर्स भी मारे जाते हैं इस human wildlife conflict में ये जो conflict होता है ना सिर्फ protected areas जैसे नैसन पार्क और wildlife centuries में होता है बलकि human wildlife conflict protected areas के बाहर भी होता है और अलग-अलग form में होता है जैसे देखो बंदरों के द्वारा urban sectors में उत्पात मचाना farmers का आरोप रहता है कि wild pigs और elephants जो है वो खड़ी फसल को नुक्सान पहुंचाते हैं और बहुत बार tigers और leopards नुक्सान पहुंचाते हैं human beings को ये सब क्या है ये सब examples है human wildlife conflict के इसके बाद हम कुछ regions की बात करते हैं जिनकी वज़े से human beings और animals के बीच conflict लगातार increase हो रही है देखो सबसे पहला और common reason ये है animals का जो habitation है वो security रहा है human beings की बढ़ती अबादी के कारण और development activities के कारण जंगलों को काटा जा रहा है इसका परिणाम ये निकलता है animals के लिए जंगलों में रहने के लिए area कम हो जाता है और जाने अन जाने वो जंगल से बाहर आ जाते हैं और उनका सामना होता है human beings से इसके बाद next reason है disturbed food chains देखो कुछ animals पर तो सरकार ने काफी focus किया है for example tiger ऐसे animals की संख्या पहले के अपिक सकर्थ increase हुई है लेकिन अब बड़े हुए tigers के जो संख्या है उनके लिए परियाप्त मातरा में prey नहीं है सिकार नहीं है तो उन्हें मजबूरी में जंगल से बाहर आना पड़ता है सिकार की तलास में और इस वज़े से उनका human being से सामना हो जाता है यहाँ पे conflict generate होता है next देखो जैसा हमने डिसकेस किया बढ़ती हुई आबादी के कारण जंगलों के तुरंट बाहर जैसे national parks, wildlife centuries उनके तुरंट outside वाले area में आपको खेत देखने को मिल जाएंगे अब काफी सारे animals ऐसे हैं जैसे elephants वो जब खेतों में खड़ी किसानों की फसलों को खाते हैं जोकि उनको काफी nutritious लगती है तो ऐसी situation में किसानों के बीच और elephants के बीच conflict पैदा हो जाता है जब देखो forest में सूखा आता है या फिर बाड आती हैं और कोई दूसरे परकार की calamity आती हैं तब भी जानवर खाने की तलास में, पानी की तलास में और shelter की तलास में जंगलों से बाहर आ जाते हैं और conflict पैदा हो जाता है Next point Accidental deaths अब जैसे देखो development activities बड़ी हैं infrastructure increase हुआ हैं तो बहुत से जंगल ऐसे हैं जिनके बीचो बीच railway line गुजरती हैं road गुजरते हैं, electric wires गुजरती हैं तो कई बार accidental deaths भी animals की हो जाती हैं जैसे train के नीचे आने से किसी vehicle के नीचे आने से या फिर करंट लगने से तो ये हमने बात की regions की अगर देखो अब consequences की बात करें इन बढ़ते conflicts का consequence क्या निकलता हैं देखो जाने तो दोनों के जाती ही हैं animals की भी और human beings की भी लेकिन इन conflicts के कारण forest में और forest के आसपास जो लोग रहते हैं उनकी animals के परती एक नफरत का भाव पैदा हो जाता हैं जिसकी वज़े से conflicts और ज़्यादा होने लगते हैं और ये vicious cycle चल पड़ता हैं कुछ लोग देखो इसे एक debate की सकल दे देते हैं human beings versus animals देखो earth पर जितना हक human beings का है उतना ही हक animals का ही है तो हमें ऐसा तो कोई रास्ता निकानना ही होगा जिससे दोनों coexist कर सके वैसे छोटे छोटे और भी points आप लिख सकते हों जैसे property का नुक्सान होता है जैसे खड़ी फसल जो है वो बहुत बार नील गाए या फिर elephants जो है उनको नुक्सान पहुचा देते हैं लेकिन question ये उड़ता है क्या सरकार कुछ कर रही है इन बढ़ते conflicts को रोकने के लिए अगर answer हाँ है तो फिर ये conflicts आखिर कर रूक क्यो नहीं रहे हैं और क्या और किया जाना चाहिए लेकिन क्या किया जाना चाहिए वो हम बात में discuss करेंगे अभी बात करते हैं सरकार आखिरकार कर क्या रही है हाल ही में National Board of Wildlife की extending committee के रधरा एक advisory को approval दिया गया human wildlife conflict को tackle करने के लिए जिसमें देखो सबसे ज़्यादा मुखे बात ये है जो local gram panchats है उनको ज़्यादा सक्तियां दी जाए उनको empower किया जाए Wildlife Protection Act 1972 के section 11 class 1b के तहट जो wild animals problem create करते हैं उनसे निपटने के लिए समझ गए मतलब local panchats को ज़्यादा involved किया जाए problematic wildlife animals से deal करने के लिए दूसरा जंगल के अंदर ही proper water sources और fodder की ववस्ता की जाएं ताकि खाने की तलांस में जो animals है वो जंगल से बहर ना आएं अगर देखो animals फसल को नुक्सान पहुंचा भी देते हैं तो पधामिंतरी फसल बीमा यूजना के तहट किसानों को crop compensation जल से जल मिलना चाहिए और काफी बार जो human beings और animals के बीच conflict के कारण इनसान की जान चली जाती है तो उसके लिए भी family को compensation जल से जल मिलना चाहिए initial amount तो 24 गंटे के अंदर मिलना चाहिए देखो इनसान तो वापस नहीं आ सकता लेकिन compensation की रखम अकर तुरंत मिलती है 24 गंटे के अंदर तो थोड़ा सा जखम जो है वो जरूर भरा जा सकता है next बहुत बार जैसा होता है कि accidents के कारण animals की death हो जाती है तो इसके लिए proper barrier लगा के रखा जाए early warning system की भी विवस्ता की जाए इसके लावा देखो advisory में और छोटे-छोटे बहुत सारे points है जैसे forest department उन sports की उन locations की पहचान करे जहां पर past में animals और men की बीच conflict हुए है क्योंकि उन locations पर आगे भी conflict हो सकते है next गाववालों में proper toll-free number को परचारित किया जाए ताकि कभी भी उन्हें कोई animal दिखे जो forest से बाहर आ गया है जिनसे इंसान को खत्रा है तो forest department को इसके बारे में जल्द से जल्द सूचित किया जाए तो ये जो advisory थी इसे अब approval दे दिया गया है National Board of Wildlife की standing committee के द्वारा इसके अलावा भी देखो एक National Wildlife Action Plan है 2017 से लेके 2031 तक के लिए इस National Wildlife Action Plan में भी काफी सारी guidelines दी गई है Human Wildlife Conflict को कम करने के लिए इस Action Plan में सबसे मुख्य guideline तो ये है Human Wildlife Conflict जहां पर भी होता है उसका एक database maintain किया जाए ये database state level पर, regional level पर और national level पर अलग-अलग maintain किया जाए और देखो जैसा हमने discuss किया था कि बहुत बार कुछ animals की population काफी ज़्यादा बढ़ जाती है तो animals की जो population है वो scientific धंग से manage की जाए land use practice जो है वो भी scientific धंग से manage की जाए इसके साथ साथ communities को involve करना human beings और animals के बीच conflict को tackle करने के लिए वो सबसे ज़्यादा effective साबित होता है तो इसके लिए देखो committees में awareness फिलाई जाए educational program चलाई जाए जैसे शेरनी movie में दिखाया गया है one mitr जो हैं वो मदद करते हैं tigers को save करने में उसी परकार से देखो real life में भी बहुत सारी ऐसी local committees हैं जिनोंने animals को बचाने में एहम भूमी का निभाई हैं रजस्तान ये वो tribes हैं वो committees हैं जिनोंने animals को परिजव करने में बहुत अच्छा काम किया हैं वैसे देखो अगर कुछ animals की संख्या बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाती हैं जैसे wild boar और नील गाएं इन भिहार और monkeys इन हिमाचल परदेश से तो wildlife protection act 1972 में provision है उन animals को vermin declare किया जा सकता है यानि बाद में उनको मारने पर फिर सजा नहीं होगी कुछ समय तक mass sterilization drive भी चलाया जा सकता है ताकि animals की संख्या कुछ animals की संख्या अगर बहुत ज़रा बढ़ चुकी है तो उनकी population growth को control किया जासके वैसे national green tribunal ने ministry of environment and forest conservation को ये कहा था कि आप consider कीजिए जहां जहां पे elephant corridor है इंडिया में उनको eco sensitive jones डेकलेर कर दिया जाए तो मतलब कहने का ये है सरकार अपनी तरफ से परियास कर रही है human और wildlife के बीच conflict को कम करने के लिए लेकिन और भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है क्या कुछ और किया जा सकता है सबसे पहले तो देखो हमें human wildlife conflict का source पहचानना होगा human wildlife conflict का जो source है वो human beings है animals नहीं है क्यों? humans की population बड़ी है animals की population तो पहले के अपिक्साकर्द बलकि कम हुई है तो इस conflict के लिए आप बताए कौन दोसी है human beings दोसी है दूसरा community centric management और conservation पे हमें ध्यान देना होगा जैसा हमने पहले भी डिसकस किया कि कुछ national parks और wildlife centuries में और आसपास local committees ने animals के conservation में important role play किया है तो बाकी जगवों पर भी इन examples को हमें replicate करना होगा और animals को conserve करने के लिए हमें landscape level management की strategy अपनानी होगी landscape level strategy में क्या होता है काफी सारे stakeholders को, processes को resources को integrated manner में manage किया जाता है ताकि animals, forest और forest में या फिर आसपास जो villagers रहते हैं सबके हितों का ध्यान रखा जासके सबके interest को protect क्या जासके next वैसे देखो सरकार ने पर्यास किये हैं awareness फिलाने के लेकिन अभी भी बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि villagers में awareness का अभाव होता है डर जाते हैं वो animals के आने से और एकदम से animals पर हमला कर देते हैं अगर वो timely forest department को सुचित करें तो animals के भी जान बचाई जा सकती हैं बलकी animals को रोका भी जा सकता है human beings को नुकसान पहुंचाने से पहले next point latest technology का सारा लिया जाए 24 into 7 monitoring के लिए animals के आने एक forest से दूसरे forest के बीच जाने के लिए जो corridor होते हैं उनको manage करने के लिए frontline capacity को enhance करने के लिए कुछ wildlife experts का ये मानना है अभी भी हमारे देश में forest personal जो हैं पुरानी technology का इस्तमाल करते हैं पुराने ढंक से tranquilizers का इस्तमाल करते हैं जानवरों को पकड़ने के लिए जबकि दूसरे देशों में काफी latest technologies वो adopt कर चुके हैं तो इंडिया को यहां से सीखने के आउ सकता है सबसे last में point ये दिया जाता है बहुत बार देखो जैसे elephants की death हो जाती है train के नीचे आने से ये फरकरंट लगने से और भी जानवरों की death हो जाती है तो infrastructure को इस परकार से प्लान किया जाए कि वो animals के रास्ते में ना आए और अगर जरूरी है तो फिर proper barrier establish किया जाए ताकि animals की death इस परकार से ना हो human established infrastructure की चपेटे में आने से तो इस वीडियो में हमने human wildlife conflict को detail से discuss किया Thank you, thank you very much for discussion